Hello guys, welcome to our channel and I'm Manhal Malik दुनियापूर first episode is finally out and it got us completely hooked ये ड्रामा एक कमाल की cinematic experience की vibe देता है तो कहानी शुरू होती है जहां एक एससे जो लोकल बस से दुनियापूर ट्रेवल कर रहे होते है एससे जो का रोल समी खाना दाग कर रहे है जो कि नहायत शरीफ और इमानदार ओफिसर है लेगर उनको पहले से ही आगे की सुर्तेहाल से अगाह कर दिया गया है वेल वो बॉर्डर पे पहुंचते हैं और वहां से उनको अगवा कर लिया जाता है और फिर हम देखते हैं दो खानदान एक है नवाब खानदान और एक है आदम खानदान दोनों खानदानों की आपस में काफी दुश्मनी चल रही है आदम खानदान के सरबरा नोरोस खान के दो बेटे हैं एक है नायाब और दूसरा है शामीर और एक बेटी भी है दूसी तरफ नवाब खांदान के तीन बेटे मर चुके हैं एक बेटी एना है और एक बेटा फाहद है इलाके में इनकी देश्चत है और इनकी कोई कानून साजी नहीं है बाइकर्स रेस होती है जिसमें शामीर भी हिस्सा लेता है और शर्थ ये होती है कि जो हारेगा वो मिट्टी चाटेगा शामीर जीतने ही वाला होता है कि उसकी बाइक के आगे एक बच्चा आ जाता है और वो गिर जाता है और रेस हार जाता है और नयाब को मिट्टी चाटनी पर जाती है अब हम देखते हैं कि घर में नयाब और शामीर दोनों बहुत अलग मज़ाज के हैं नयाब बड़ा बेटा है और गुसे का तेज है और वो गदी नशी होना चाता है जबके शामीर का इन सब में कोई इंटरेस्ट नहीं है और उसके अख्वाब कुछ अलग ही है शामीर इंट सबसे काफी मुख्तलिफ है दूसी तरफ ऐना भी इस जगर महौल से काफी परिशान है और यहांसे दूर जाना चाती है वो अपने भाई से कहती है कि उसका बाहर जाने के इंतिजाम करें ताके वो यहांसे दूर चली जाए और उसका भाई उसके लिए वीजा ले आता है अभी हम दोनों खांदानों को समझ ही रहे होते हैं कि नयाब के असले के अड़े पर उस पे हमला हो जाता है नवाब खांदान के लोग उस पे हमला कर देते हैं और सब को मार देते हैं लेकिन नयाब वहां से किसी तरह बच निकलता है और वो अपने घार आता है और काफी गुसे में होता है शाहमीर जो के पहले ही S.H.O की हालक दे के परिशान होता है नयाब को दे के मजीद परिशान हो जाता है और उसको कहता है कि वो वहां पे न आ जाए लेकिन नयाब अपने बंदों को लेके नवाबों की हवेली बे चला जाता है शामीर उसको बहुत समझाता है कि वो वहाँ पे ना जाए लेकिन वो उसकी एक भी नहीं सुनता और ये सब फाहत का बिचाया हुआ जाल ही तो है नवाब उसको कहता है कि उसको दोनों बेटे जिन्दा जाहिए शामीर हवेली में एना के कमरे की तरफ चल पड़ता है और एना उसको चाकू मारके जखमी कर देती है और दूसी तरफ नयाब भी जखमी हालत में उनकी हवेली में गिर जाता है अब नवाब साथ के पास आदम के दोनों बेटे हैं अब नुरोज खान अपने दोनों बेटों को चुरवाने जाएगा अब वो जमीन भी देगा और शायद अपनी बेटी भी क्योंकि नवाब साथ को शादिया करने का बड़ा शोक है The drama is a strong storyline and the visuals are amazing खुशाल खान ने इस ट्रामे में अपने सारे stunts खुद किये है ट्रेलर से लग रहा है कि खुशाल खान इस तक्त पर बैठेंगे कॉस्ट्यूम रोकेशन सब कुछ बहुत कमाल लग रहा है ये एक pure cinematic experience दे रहा है and it's also giving us the vibe of मिर्जापुर Well हम आगे के episodes का बेस सब्री से इंजार करेंगे और आप हमें feedback जरूर दियेगा For more videos like this, like and subscribe our channel and don't forget to press the bell icon Allah Hafiz